क्या वॉइस और वीडियो क्लियर है? हाँ या ना? अब हम क्या करने वाले हैं सर, एनसीईआरटी के हर चैप्टर को ऐसे ही साथ साथ में पढ़ने वाले हैं। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें भी सर अपनी एनसीईआरटी को साथ में खोल के रख लेना है यहाँ पर। Okay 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 sir, okay ना? तो क्लियर है भाई, वॉइस और वीडियो क्लियर है? किसी को दिक्कत, कोई किसी को दिक्कत, परेशानी, समस्या? नो दिक्कत, नो परेशानी, नो समस्या सर। जल्दी बताओ मुझे, कोई दिक्कत, परेशानी, समस्या किसी को? नो दिक्कत, नो परेशानी, नो समस्या सर। ओके ओके ओके, फिर ज्वाइन करो फटाफट से, सभी स्टूडेंट ज्वाइन करेंगे। हमने स्टार्ट किया है आज से living world sir. Living world के हम कुछ पेजेस पढ़ चुके हैं। ओके, सिर्फ हमने कुछ पेजेस पढ़े हैं, तो जल्दी से आओ सभी लोग। और हाँ, अपने दोस्तों के साथ भी इसकी लिंक शेयर की जा सकती है सर। यस, लिंक शेयर की जा सकती है अपने दोस्तों के साथ भी। तो आया जाए फटाफट से, आया जाए, सभी आएंगे फटाफट से। यस सर, आ रहे हैं, आ रहे हैं, अच्छी बात है। लिविंग वर्ल्ड में हम सर, इसका वेटेज कितना है हमारा? वेटेज है सर एक क्वेश्चन का, जो कि हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन का वेटेज चैप्टर से। ओके सर, आ जाओ भाई, आ जाओ सब फ्यूचर डॉक्टर, आ जाओ, आ जाओ सब फ्यूचर डॉक्टर सर, आ जाएंगे सब फ्यूचर डॉक्टर्स, क्योंकि हम पढ़ेंगे एनसीईआरटी की एक एक लाइन यहाँ पर काफी ज्यादा अच्छे से। लाइव सेशन है तुम्हारा ये, बिल्कुल यस सर, लाइव सेशन है। Yes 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 sir, yes yes yes, आ जाओ भाई सब आ जाओ, आ जाया जाएगा सर। यस सर, आ जाएंगे। ओके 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 भाई, very good, very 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 good भाई। कौन कौन है देखते हैं यहाँ पर, कौन कौन है हमारे साथ। हेलो सप्तऋषि बनर्जी, सप्तऋषि बनर्जी हैं। और कोई सर, और कोई, और भी जो भी हो आ जाओ भाई, फटाफट से आ जाओ। बहुत ही बेहतरीन सेशन है सर हमारा ये, बहुत ही बेहतरीन सेशन जहां पर हम सर एनसीईआरटी पढ़ेंगे पूरी sir, line to line. Yes sir, line to line NCERT पढ़ेंगे बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से सर। वेरी गुड भाई, वेरी गुड। कितना पढ़ चुके हैं हम यहाँ पर? यस सर, हम यहाँ पर बेसिक एक बार हम सर क्या कर चुके हैं यहाँ पर, ये तीन चार पेजेस पढ़ चुके हैं। तो मैं आगे बढ़ता हूँ सीधा। What is living हम ये डिस्कस कर चुके हैं सर। और यहाँ पर मेन बात हमने क्या डिस्कस की सर यहाँ पर, कि किसको हम सर मेन क्राइटेरिया मानेंगे सर किसका, defining property of the living world किसको मानेंगे, वो हमारा है कॉन्शियसनेस। ओके, यहां से तुम्हारा क्वेश्चन आता है। Yes yes yes, defining property of the living being क्या है हमारी defining property of the living being sir, क्या है, क्या है, क्या है वो, वो है हमारी कॉन्शियसनेस। ये बात सबको काफी ज्यादा अच्छे से याद रखनी है, बहुत ही ज्यादा अच्छे से sir. Okay sir, okay okay okay, no दिक्कत, नो परेशानी, नो समस्या, या दिक्कत है? नो दिक्कत, नो परेशानी, नो समस्या, या फिर दिक्कत है सर? नो दिक्कत सर, वेरी गुड भाई, दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए वैसे। करते हैं स्टार्ट हम जल्दी से, जल्दी से कर रहे हैं sir start, super fast speed के साथ। ओके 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 सर, तुम लोग ज्वाइन करो, यहाँ पर मैं वेट कर रहा हूँ थोड़ा। यस सर, वेट किया जा रहा है, तुम्हारा ही वेट किया जा रहा है।
तैयार हो भाई, सभी तैयार हो? यस सर, तैयार हैं, तैयार हैं, तैयार हैं सर। बहुत ही बेहतरीन सेशन सर हमारा, बहुत ज़्यादा बेहतरीन सेशन, करते हैं स्टार्ट इसे। यस सर, इतना हम पढ़ चुके हैं, आगे बढ़ते हैं। हम कहाँ से पढ़ने वाले थे आज? देखो, अगर तुम्हारे पास क्वेश्चन आता है कि defining properties of the living organism क्या है, तो क्या होगी सर हमारी वो वो हमारी होगी सर क्या, वो हमारी सेल्फ कॉन्शियसनेस और कॉन्शियसनेस, उसका करेक्ट आंसर जाएगा। डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड पढ़ चुके थे हम यहाँ पर थे सर, कहाँ पर हमने यहाँ पर सर लोज भी पढ़ लिए थे सारे। उसके बाद सर हम यहाँ से आज स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, सारे लोज देखे हमने, क्या क्या लोज हैं, यूनिवर्सल रूल्स फॉर नोमेनक्लेचर क्या क्या है हमारे ये, एक बार फिर से इन्हें देख लिया जाए सर। देखो ये जो हमारे, hello Suprakash, hello Perry, hello Mohammad Shoaib, hello hello hello. Yes sir, देखो जो बायोलॉजिकल नेम्स होते हैं हमारे सर, उनका ओरिजिन क्या होता है, जनरली वो लैटिन में ओरिजिन होता है उनका। यस सर, लैटिन ओरिजिन होता है उनका, और इनको सर इटैलिक्स में लिखा जाता है। किस लिए सर? ताकि हम इनका दिखा सकें कि इनका ओरिजिन लैटिन है। और लैटिन को क्यों चूज किया गया? क्योंकि सर, क्योंकि सर लैटिन हमारी क्या है, डेड लैंग्वेज है, इसलिए लैटिन को यहाँ पर चूज किया गया। उसके बाद देखो, the first word in the biological name represent the genus while the second component denote the specific epithet. इसको हम समझे किससे सर? मैंजीफेरा इंडिका से अगर समझते हैं हम यहाँ पर, तो यहाँ पर देखो तुम जो फर्स्ट लेटर है हमारा ये, ये क्या है हमारे जीनस है सर, सेकंड स्पेसिफिक एपिथेट है। उसके बाद देखो जब भी इन्हें हम लिखेंगे, okay, both the word in biological name when hand written और सेपरेटली अंडरलाइन, ठीक है, जब इन्हें लिखेंगे तो इन्हें क्या करेंगे, अंडरलाइन करेंगे, और प्रिंट करेंगे तो इटैलिक्स में प्रिंट करेंगे, ताकि हम इनका क्या दिखा सके, इनका सर हम लैटिन ओरिजिन दिखा सकें। उसके बाद देखो सर मैंजीफेरा में तुम देखो ये एम है, ये कैपिटल है, इंडिका में आई क्या है सर हमारा, आई सर क्या है, स्मॉल है। इसका मतलब क्या हुआ, जीनस का फर्स्ट वर्ड स्टार्ट होता है कैपिटल लेटर से, और सर स्पेसिफिक एपिथेट का फर्स्ट वर्ड स्टार्ट होता है किससे, स्मॉल लेटर से। तो ये सारे रूल, यूनिवर्सल रूल हम सबको काफी अच्छे से याद रखने हैं। क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जा सकता है सर, ओके, क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जा सकता है सर। तो ये रूल हमें काफी ज्यादा अच्छे से याद रखने हैं, चारों रूल। उसके बाद हम बढ़ते हैं आगे, अब जल्दी से आगे बढ़ते हैं सर। उसके बाद सर जो नेम ऑफ ऑथर होता है, जिस जिन्होंने नाम दिया है सर प्लांट का, उसे कहाँ रखते हैं सर, उसे सर जो हमारा स्पेसिफिक एपिथेट होता है उसके बाद रखेंगे, ठीक है। Name of the author appears after the specific epithet.
यहाँ पर मैं कर रहा हूँ underline, name of the author appears after the specific epithet sir, that is at the end of biological name. और सर इसको एब्रीवेटेड फॉर्म में लिखते हैं, इसका मतलब क्या है, छोटा करके लिखते हैं, ठीक है। जैसे कि हमारे प्लांट है मैंजीफेरा इंडिका, इसको हमारे लीनियस साहब ने डिस्कवर किया, मतलब कि लीनियस साहब ने इसका नाम दिया, तो इसको सर हम छोटा करके लिखेंगे, ठीक है ना, पूरा नाम नहीं लिखेंगे, एल आई डबल एन लिख दिया हमने। ये हमारा क्या हुआ, जीनस, स्पेसिफिक एपिथेट, और ये हमने नेम ऑफ द साइंटिस्ट लिखा किसमें, एब्रीवेटेड फॉर्म में, शॉर्ट फॉर्म में लिखा सर इसको, ओके, शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है ये। इसका मतलब क्या हुआ कि सर देखो ये जो हमारे मैंजीफेरा इंडिका है, इसको सबसे पहले किसने डिस्क्राइब किया था, this species describe by firstly by the Linnaeus साहब, यही इसका मतलब है, ठीक है। अब देखो सारे ऑर्गेनिज्म का सर, जितने ऑर्गेनिज्म है, कितनी नॉन नंबर ऑफ स्पीसीज हैं according to Robert Mayr, 1.8 million to 1.7 million, yes 18 lakh 17 lakh के अराउंड है स्पीसीज सर। तो सबको याद करना पॉसिबल नहीं है, ऐसा नहीं है कि हम हर कैटेगरी का, हर कैटेगरी का, यस, ऐसा नहीं है क्या, क्या नहीं है सर कि हम कैटेगरी हर, हर, हर ऑर्गेनिज्म को याद कर सके, हर ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टरिस्टिक याद कर सके, ये बिल्कुल नियर टू इम्पॉसिबल है सर, ये बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है ये, यस सर काफी ज्यादा इम्पॉसिबल है। Okay okay okay, hello Vishnu Priya, Apoorv, Nazia, दिख रहा है सबको स्क्रीन, सबको दिख रही है ना? ओके सर, चलो पढ़ते हैं फिर एनसीईआरटी, सब रहो साथ में मेरे पास यहाँ पर। मैं तुम्हें ये भी बताऊंगा क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आया है पिछले पुराने जमाने में। ओके सर, तो देखो अब हम हर ऑर्गेनिज्म के बारे में नहीं पढ़ सकते हैं, हर ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में नहीं पढ़ सकते हैं, तो क्या करेंगे हम यहाँ पर सर, हम करेंगे क्या अब क्लासिफिकेशन। ओके, हम यहाँ पर करने वाले हैं क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन का मतलब क्या है, क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है सर हमारा, क्लासिफिकेशन एक प्रोसेस है। Yes, classification is the process by which anything is grouped into convenient categories based on some easily observable character sir. Okay, जैसे कि देखो अब तुम्हारे पास काफी सारी चीजें हैं, तो अगर तुम सबको याद नहीं कर सकते हो तो क्या करोगे, क्लासिफाई कर दोगे। फिर जिस ग्रुप में तुम्हें, तुमने उनको क्लासिफाई किया है, हेलो ट्यूबा, जिस ग्रुप में तुमने उनको क्लासिफाई किया है सबको, उनको अगर तुम उस ग्रुप के कैरेक्टरिस्टिक याद कर लोगे, उस टैक्सा के कैरेक्टरिस्टिक याद कर लोगे, तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर तुमने उस ग्रुप में आने वाले, उस कैटेगरी में आने वाले सारे ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टरिस्टिक याद कर लिए हैं, इसलिए हम क्या करते हैं, क्लासिफाई करते हैं, ठीक है। जैसे कि सर हमने क्या किया कि जो भी फोटोसिंथेसिस करते हैं उनको रख दिया प्लांट में, ठीक है। अब प्लांट में रख दिया तो अब चाहे वो प्लांट तुम्हारा पीपल का पेड़ हो, बरगद का पेड़ हो, आम का पेड़ हो सर, ठीक है, प्लांट में सेल वॉल होगी, सही बात है, पत्तियां होगी, रूट होगी, लीफ होगी, ठीक है, स्टेम होगा, तो ये कॉमन कैरेक्टरिस्टिक हो गए। अब हमें अलग से याद करने की जरूरत नहीं है कि पीपल में भी रूट होंगी, ठीक है, सब में अलग से याद करने की जरूरत नहीं है। हमने क्या याद कर लिया कि ये सब प्लांट में आते हैं। जैसे ही सर हमने प्लांट और एनिमल्स को कर सकते हैं हम, डॉग्स और कैट सर, ठीक है, इंसेक्ट को, देखो सिंपल सी बात है, the moment we use any of these terms we associate certain character with the organism in that group, ठीक है। अब जैसे मैं तुम्हें बोलूंगा प्लांट, तो क्या तुम्हें यहाँ पर हाथी घोड़े याद आएंगे क्या? नहीं सर, तुम्हें क्या याद आएंगे? हरे हरे होने चाहिए, पत्तियां होनी चाहिए, एक बड़ा सा प्लांट होगा जो मूव नहीं कर पाएगा, ठीक है, तो ये याद आएगा हमें ना, ठीक है। सिंपल सी बात यहाँ पे लिखी हुई है, ये यहाँ पर भी ये बोला गया है, देखो what image do you see, what image do you see when you think of a dog. क्या दिखेगा तुम्हें? आंखें बंद करो, सोचो डॉग, क्या दिख रहा है? डॉग ही दिख रहा है। किसी को भाई शेर तो नहीं दिख रहा है, किसी को शेर तो नहीं दिख रहा है। ट्यूबा, क्या अब स्क्रीन आ रही है? ट्यूबा, अब क्या स्क्रीन आ रही है क्या? यस सर, अब स्क्रीन आ रही है। ओके सर, सही बात है बिल्कुल सर। हम जब डॉग्स के बारे में सोचेंगे तो हमें डॉग्स सोच, डॉग्स को हम सोच पाएंगे, कैट्स को नहीं सोच पाएंगे, ठीक है। और देखो यहाँ पर sir, now if we were to think about elasticians we know that we are talking about, simply बात है। उसके बाद sir supposedly similarly suppose we were say mammals, तो मैमल्स के नाम से हमें क्या याद आएगा? मैमल्स एक हमारा काफी बड़ा ग्रुप है, इसमें क्या क्या याद आएगा सर हमें? Yes sir, of course think of animals with, of course thinks of animals with sir external ears, body hair. और मैमल्स का कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है? मैमल्स का कैरेक्टरिस्टिक हमारा क्या होता है sir? Main characteristic of the mammal, सबसे ज्यादा मेन कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है मैमल्स का सर? मेमोरी ग्लैंड्स, ये भी याद रखना है हमें सर। मेमोरी ग्लैंड्स हमारे मैमल्स का काफी ज्यादा अच्छा कैरेक्टरिस्टिक है। मेन कैरेक्टरिस्टिक तो यही है हमारा, कौन सा? मेमोरी ग्लैंड, वो यहाँ पर देना भूल गई है, कोई बात नहीं, मेमोरी ग्लैंड सर, ओके, ये मेन कैरेक्टरिस्टिक है मैमल्स का। उसी के बाद देखो सर, अगर हम वीट के बारे में सोचते हैं तो वीट की इमेज हमारे दिमाग में आती है, ठीक है। राइस के बारे में सोचते हैं तो राइस की आएगी, सिंपल सी बात है। ओके, तो ये देखो हमारा क्या क्या सर, डॉग्स, क्या क्या सर, देखते हैं यहाँ पर जो हमारा क्या है कैटेगरीज है, dogs, cats, mammals, wheat, rice, plant, animals, ये सब हमारी क्या है, ये हमारी सर कैटेगरीज हैं जिसमें हम एनिमल्स को रखते हैं, प्लांट्स को रखते हैं, ठीक है। ये कैटेगरीज है जिनका यूज हम किस लिए करते हैं sir, we use to study the organism, ये सर हमारी कैटेगरीज है सर। और सर एक कैटेगरी को, एक कैटेगरी को साइंटिफिक टर्म में क्या बोला जाता है? साइंटिफिक टर्म में कैटेगरी को बोला जाता है टेक्सा। ओके, टेक्सा बोला जाएगा किसको सर? हर कैटेगरी को साइंटिफिक टर्म में बोला जाता है क्या सर? टेक्सा सर। टेक्सा क्या हुआ हमारा यहाँ पर, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, चलो यहाँ पर जो जगह रहती है हमारे पास मैं लिख देता हूं मैं, टेक्सा क्या हुआ हमारा, टेक्सा सर। टेक्सा क्या हुआ हमारा सर? टेक्सा हमारा हुआ sir scientific term for the categories, scientific term for the categories sir.
और सर इसमें क्या होता है हमारा, और टैक्सा सर हमारा कैटेगरी को इंडिकेट कर सकता है कहां पर sir, can indicate category at very different level. Yes sir, taxa can indicate categories at very different level. Yes sir, सही बात है। वेरी डिफरेंट लेवल का मतलब क्या है, ये देखो तुम्हारा किंगडम के लेवल पर भी कर सकता है सर, डिवीजन के लेवल पर भी कर सकता है, फाइलम के लेवल पर कर सकता है, ऑर्डर के लेवल पर कर सकता है। ओके ना, ओके ओके ओके। नाजिया अभी इस चैप्टर को हम कंप्लीट करेंगे। यस, इस चैप्टर को कंप्लीट किया जाएगा। Can indicate categories at very different level sir. तो टैक्सा क्या हुआ हमारा सर, टैक्सा हमारा हुआ क्या, scientific term for the category. जब देखो कैटेगरी तुम्हारी केट भी हो सकता है, मैमल्स भी हो सकता है, वीट भी हो सकता है। मैमल्स के अंदर सर हमारे चिंपैंजी भी कैटेगरी हो सकते हैं, ह्यूमंस भी कैटेगरी हो सकते हैं, ठीक है। Here you must recognize that taxa can indicate categories at very different level. Taxa can indicate categories at very different level sir, ये बात taxa can indicate categories at very different level, बहुत अल्ट्रा इंपॉर्टेंट बात हुई हमारी ये। यही लाइन उठ के आती है सीधा कि which can indicate the categories at very different level. यहां पर देखो क्या क्या सर हमारा, देखो प्लांट्स, प्लांट्स हमारा क्या हो गया, प्लांट किंगडम हो गया, ये भी हमारा एक टैक्सा है। उसके बाद देखो सर वीट क्या हो गया हमारा, वीट उसके अंदर एक क्या हो गई, फैमिली हो गई, ये भी हमारा एक टैक्सा है। सिमिलर देखो एनिमल्स, एनिमल तो पूरा एक क्या हो गया, एनिमल हमारा पूरा किंगडम हो गया, उसके अंदर मैमल्स हो गए सर, ये भी डॉग्स, सब क्या है टैक्सा है सर, लेकिन अलग अलग लेवल पे हैं, ठीक है ना। हम जानते हैं सर मैमल्स क्या होते हैं, हमारे एनिमल्स होते हैं, ठीक है। एनिमल, मैमल्स, डॉग क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, टैक्सा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन सर अलग अलग लेवल पर। तो जो भी कैटेगरी है उसको हम क्या बोलते हैं, टैक्सा, और टैक्सा सर हमारा अलग अलग लेवल पर हो सकता है। यस नाजिया, यहाँ पर अब रेगुलर क्लास होने वाली है तुम्हारी इसी चैनल पर, तो तुम्हें क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है। और हाँ, रोज हम रोज हम एनसीईआरटी पढ़ने वाले हैं ऐसे ही जैसे आज पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो जो भी लाइव है चैनल को तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, और हाँ सर वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है। Hence based on the, yes sir, hence based on the characteristic all living organism can be classified into different taxa. This process of the classification, जब हम डिफरेंट टैक्सा में एनिमल्स को क्लासिफाई करते हैं तो इसे क्या बोला जाता है, इसे बोला जाता है टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी में क्या क्या चीजें इंक्लूड है, चार चीजें इंक्लूड सर, कौन कौन सी टैक्सोनॉमी में कौन कौन सी चीजें इंक्लूड है, चार चीजें सर, कौन कौन सी सर। पहली हमारी कौन सी है, पहली हमारी क्या करते हैं हम, आइडेंटिफिकेशन। सबसे पहले हम करते हैं आइडेंटिफिकेशन, उसके बाद हम क्या करते हैं सर, नोमेनक्लेचर, उसके बाद क्या करेंगे हम सर, क्लासिफिकेशन, ठीक है। सबसे पहले पहचानेंगे प्लांट एनिमल्स को पहचानेंगे, उसके बाद उसका नाम देंगे, उसके बाद सर उसके ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक को स्टडी करके उसे क्लासिफाई करेंगे कन्वीनियंट कैटेगरी में। और उस कैटेगरी को क्या बोला जाता है, उस कैटेगरी को बोला जाता है क्या, टैक्सा। ओके सर, क्लासिफिकेशन। उसके बाद फोर्थ नंबर पर इन, इनमें हम सिमिलरिटी डिसिमिलरिटी देखते हैं, एफिनिटी देखते हैं। ओके सर, तो ये हमारे चार कैरेक्टरिस्टिक हैं किसके सर, टैक्सोनॉमी के। चाहो तो अपनी एनसीईआरटी में लिख सकते हो इसको। Okay okay okay, yes sir, लिखा जा सकता है हमारे एनसीईआरटी में से। ओके सर, किस किस को लेंगे सर यहाँ पर, external and internal structure along with the structure of the cell. Yes sir, external and internal structure along with the structure of the cell, development process and ecological information of the organism are essential to form the basis of modern taxonomical study. Yes sir, अब ब्रॉड टर्म हो गई है ये, काफी सारी चीजें स्टडी करेंगे हम टैक्सोनॉमी में। यस सर, यहाँ भी लिखा हुआ है साफ साफ। कैरेक्टराइजेशन का मतलब आइडेंटिफिकेशन, कैरेक्टराइजेशन आइडेंटिफिकेशन सर दोनों लगभग सेम। सबसे पहले हम उसका कैरेक्टर बताएंगे क्या क्या है, उसके हिसाब से उसको आइडेंटिफाई करके कैरेक्टर बताएंगे, उसके बाद उसे क्लासिफाई करेंगे सर। पहले नोमेनक्लेचर करेंगे, यहाँ पर ये थोड़ा इन्होंने अलग अलग सीक्वेंस दे दिया। मेन सीक्वेंस तुम्हें याद रखना है आइडेंटिफिकेशन, नोमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन और एफिनिटीज, ये हमारा है मेन सीक्वेंस सर। अब देखो टैक्सोनॉमी, देखो कोई नई बात नहीं है ह्यूमन के लिए, यहाँ पर लिखा हुआ है टैक्सोनॉमी कोई नई बात नहीं है ह्यूमन के लिए। Taxonomy is not something new to human being. Human being देखो, human being have always been interested in knowing more and more about the various kind of the organism. Yes sir, हमारे अंदर है कुछ कि हम जानना चाहते हैं अलग अलग ऑर्गेनिज्म के बारे में, particularly with reference to their own use. Yes sir, हमारे खुद के फायदे के लिए। अब देखो यहाँ पर जो अर्ली डेज में अर्ली ह्यूमन बीइंग थे, इनको क्या फाइंड करना था, source for their basic need of the food, clothing and shelter. तो सबसे पहले सर जो हमारा अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन था वो किस पर बेस्ड था? Yes sir, earliest classification were based on, earliest classification were based on sir usage of the various organism. जैसे कि हमने क्या किया प्लांट में, यस सर हमने डिवाइड कर दिया सीरियल्स को जिनसे हमें अनाज मिलता है, दालों को अलग से डिवाइड कर दिया जिनसे हमें दालें मिलती हैं, हमने उन प्लांट्स को अलग कर दिया जिनसे हम तेल निकाल सकते हैं, हमने उन एनिमल्स को अलग कर दिया जिनसे हम फार्म में काम ले सकते हैं, उन एनिमल्स को अलग कर दिया जिनसे हम रखवाली करवा सकते हैं, उन एनिमल्स को अलग कर दिया सर जिनको हम क्या कर सकते हैं, जिनसे हम दूध ले सकते हैं। ओके, तो जो अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन था वो किस पर बेस्ड था? वो बेस्ड था हमारा use of the various organism, usage of the various organism पर बेस्ड था हमारा क्या, अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन सर।
Yes sir, yes yes yes, okay sir. उसके बाद देखो, human being were, human being were since long not only interested in knowing more about different kind of organism and their diversities but also the relationship among them. Okay, human being देखो इंटरेस्टेड नहीं था किसमें, सिर्फ सिर्फ किसमें इंटरेस्टेड नहीं था कि ज्यादा से ज्यादा जाने वो, वो क्या डिसाइड किया सर, उन्होंने क्या डिसाइड किया ह्यूमन बीइंग ने, क्या सोचा ये कि चलो हमने जान तो लिया ये, अब क्या करते हैं इनके बीच में क्या करते हैं, रिलेशनशिप्स एस्टेब्लिश करते हैं। और सर इस ब्रांच को बोला जाता है क्या, सिस्टमेटिक्स। सिस्टमेटिक्स बोला जाता है क्या इस ब्रांच को, किसको सर, रिलेशनशिप स्टडी करते हैं एनिमल्स का, इसे बोला जाता है systematic sir. Relationship between the different organism, systematic sir. Okay okay okay. और ये रिलेशनशिप हमारी कैसी होती है मेनली सर, सिस्टमेटिक में ये रिलेशनशिप हमारी मेनली कैसी होती है सर, मेनली कैसी होगी हमारी ये evolutionary relationship between organism, evolutionary relationship between organism sir, जिसे हम फाइलोजेनी भी बोल देंगे। यस सर, जिसे हम फाइलोजेनी भी बोल देंगे, ये हमारा सिस्टमेटिक होता है। अब देखो वर्ल्ड सिस्टमेटिक हमारा ओरिजिनेट हुआ है लैटिन वर्ड से, जिसका मतलब क्या होता है, systemic arrangement of the organism. Yes sir, systematic का मतलब क्या है, इसमें सर हम इनको अरेंज करेंगे according to the evolutionary history. Yes, systemic arrangement of the organism, ये हमारा किसका मतलब है, सिस्टमेटिक का। लीनियस ने देखो, लीनियस की जो पहली बुक थी उसका नाम क्या था, सिस्टमा नेचरी। यहां से क्वेश्चन आ जाता है कभी-कभी। यस सर, यहां से क्या क्वेश्चन आता है कि सर सिस्टमा नेचरी किसने लिखी थी, हमारे लीनियस साहब ने लिखी थी सिस्टमा नेचरी। ओके, यहां से क्वेश्चन आता है सर, सिस्टमा नेचरी किसने लिखी थी सर। एक क्वेश्चन यहां से फ्रेम हो सकता है, यहां पर मैंने लगा दिया स्टार, सबको ध्यान रखना है ये। ओके, सिस्टमा नेचरी किसने लिखी थी? यस सर, सिस्टमा नेचरी हमारे लीनियस साहब ने लिखी थी सर। अब देखो सिस्टमेटिक अरेंजमेंट हुआ, सिस्टमेटिक हुआ सर हमारे किस किस में आया बाद में, was later enlarged to include identification, nomenclature, classification. Okay, और चौथा हमारा क्या था, फाइलोजेनी। और सर देखो सिस्टमेटिक टेक्स इनटू अकाउंट, किसको अकाउंट में भी लेता है सिस्टमेटिक हमारा सर, देखते हैं यहां पर जल्दी से। Systematic takes into account evolutionary relationship between the organism, इसे क्या बोला जाता है, evolutionary relationship between the organism, इसे क्या बोला जाएगा सर, इसे बोला जाएगा हमारा क्या, phylogeny. Yes sir, phylogeny.
ओके ओके ओके, ये भी पूछा जाता है कभी कभी, ये भी पूछा जाता है कभी कभी। ओके सर, अब आते हैं हम टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज पर। टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज में हमें क्या याद रखना है सर? टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज में यस सर, सबसे पहले क्या याद रखोगे सर? हर कैटेगरी को सर, जो भी कैटेगरी हमारी है, ईच कैटेगरी, ईच कैटेगरी को बोलते हैं क्या? टैक्सोन सर। हर कैटेगरी को टैक्सोन बोलेंगे और ये क्या रिप्रेजेंट करेगा सर? एक रैंक रिप्रेजेंट करेगा। पढ़ते हैं चलो, देखो यहाँ पर टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज के बारे में क्या लिखा हुआ है। Classification is not a single step process but involves hierarchy of the steps in which each steps represent a rank और कैटेगरी। सही बात है सर, हायरार्की होगी पूरी। किंगडम, प्लांट, याद है सबको, कीप प्लांट क्लीन और family get sick. Okay, hierarchy of the steps, hierarchy of the steps sir, इसके बारे में देखेंगे अभी पूरा हम। Hierarchy of the steps sir, और उसमें हर स्टेप क्या रिप्रेजेंट करेगी तुम्हारी? एक रैंक रिप्रेजेंट करेगी, टैक्सा रिप्रेजेंट करेगा और category. Each steps represent rank और कैटेगरी सर, जिसे क्या बोला जाता है? टैक्सा बोला जाता है। Since the category is a part of overall taxonomic arrangement, इसलिए सर इसे क्या बोला जाता है? कैटेगरी को टैक्सोनॉमिक कैटेगरी बोला जाता है। और सारी कैटेगरी को मिलाकर क्या बोलेंगे हम? टैक्सोनॉमिक, टैक्सोनॉमिक हायरार्की। सारी कैटेगरीज को मिलाकर बोला जाएगा taxonomic hierarchy sir. Okay okay okay, अब देखो यहाँ पर each category refer to as the unit of classification sir. Her category को हम यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन की तरह रेफर्ड कर सकते हैं, किया जाता है सर। और ये क्या रिप्रेजेंट करती है? देखो यहाँ पर हर कैटेगरी तुम्हारी एक रैंक रिप्रेजेंट करती है जिसे बोला जाता है taxon. In fact represent rank, जिसे क्या बोला जाता है? टैक्सोन बोला जाएगा, टैक्सा और taxon sir. Taxonomic category and hierarchy can be illustrated by an example. Insect, insect देखो हमारे यहाँ पर, insect represent a group of organism sharing common feature like three pair of the jointed leg. बिल्कुल सही, आर्थ्रोपोडा का फीचर है ये हमारा, काफी अच्छा फीचर है। Okay, jointed legs. It means insect are recognisable concrete concrete object which can be classify, okay, and thus will given a rank और कैटेगरी। सही बात है ये। Can you name such other organism? Yes sir, दे सकते हैं नाम। हम मैमल्स में क्या होगा? Mammary glands, okay, birds Aves जुड़ सकते हैं। Category further denote rank. Each category और taxon in fact represent a unit of classification. ये तो याद रखना ही है तुम्हें, हर कैटेगरी वाला टैक्सोन है सर, और ये sir unit of classification represent करता है।
These taxonomical group categories are distinct biological entities, ठीक है, ये हमारी क्या है, डिस्टिंक्ट बायोलॉजिकल एंटिटीज हैं, not merely morphological aggregates. Yes sir. Taxonomical studies of all known organism have lead to the development of the common categories such as kingdom, phylum, division, class, order, family, genus, species. All organisms including those in the plant, animals kingdom have species as the lowest category. Now the question you, you may ask is how to place an organism into various categories sir. कैसे वेरियस कैटेगरीज में एनिमल को रखा, पहले हम देख लेते हैं कैटेगरीज के बारे में, कहाँ दे रखा है हमारा वो। Yes sir, keep plant clean और फैमिली गेट सिक वाला, जल्दी से पहले हम उसे देखते हैं। ये रहा सर हमारा, देखो यहाँ पर दिख रहा है सबको ये कीप प्लांट क्लीन और फैमिली गेट सिक। सर ये क्या है हमारा, ये सर हमारा एक टैक्सोन है, हर एक टैक्सोन है, हर एक कैटेगरी है, ठीक है, हर एक टैक्सोन है, हर एक कैटेगरी है। इसमें हमें क्या देखना है सर, क्या बातें हमें याद रखनी है यहाँ पर, कीप प्लांट क्लीन और फैमिली गेट सिक, ये इसकी ट्रिक है याद करने की, ठीक है। ये हमारा क्या होगा सर, ये हमारा लार्जेस्ट होगा, किंगडम हमारा लार्जेस्ट होगा सर, ये हमारी स्मॉलेस्ट यूनिट होगी, स्पेसीज हमारी स्मॉलेस्ट यूनिट है सर क्लासिफिकेशन की, स्मॉलेस्ट यूनिट हमारी कौन है, स्पेसीज सर, ये हमारी स्मॉलेस्ट कैटेगरी है स्पेसीज। अब देखो यहाँ पर क्या पूछा जाता है सर, क्या पूछा जाता है, जब हम सर नीचे से ऊपर जाते हैं sir, species to kingdom level पर जाते हैं तो क्या होता है सर, यहाँ पर हम मोर जनरल हो जाते हैं, more general and sir, and sir less common. NCERT में एक लाइन लिखी हुई है सर कि as we go up higher from species to kingdom, जब हम sir species to kingdom level पर जाते हैं तो क्या होता है सर हमारा, हम क्या होते हैं sir, number of common characteristic goes decrease, ये लाइन लिखी हुई है। अब देखो हम अगर नीचे आते हैं यहाँ से किंगडम से स्पेसीज तक आते हैं तो क्या होगा सर, हम यहाँ पर क्या होगा हमारा सर, हम यहाँ पर क्या होते हैं, लेस जनरल होंगे sir, less general and more common, more common हो जाते हैं सर, क्योंकि देखो स्पेसीज में कम, कम ऑर्गेनिज्म होंगे जिनके बीच में क्या होगी, सिमिलरिटी ज्यादा होंगी, तो यहाँ पर कॉमन कैरेक्टरिस्टिक ज्यादा है। ऊपर जाने पर सर किंगडम में, किंगडम में सर जैसे कि एनिमल किंगडम, इसमें सारे एनिमल हैं तो क्या होगा सर, ज्यादा जनरल तो हो गए लेकिन कॉमन कैरेक्टरिस्टिक कम होंगे उनके बीच में ना। डॉग, कैट, हॉर्स, पिग सबको एक साथ रखा है तो कॉमन कैरेक्टरिस्टिक कम होंगे सर। तो ये बातें काफी अच्छे से याद रखनी है, कभी-कभी क्वेश्चन आता है तो वहीं से आता है इन दोनों चीजों से कि ऊपर से नीचे जाएँगे तो क्या होगा, नीचे से ऊपर आएँगे तो क्या होगा। यह है काफी अल्ट्रा इंपॉर्टेंट बात। जल्दी जल्दी से हम सबके बारे में जान लेते हैं, इनके बारे में सारी टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज के बारे में जान लेते हैं जल्दी जल्दी से, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन तुम्हारा नहीं आता है लगभग, जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वही देखी जाएगी जल्दी से।
जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वही देखी जाएगी सर जल्दी से। Okay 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 sir. Taxonomical studies of all known organism have lead to the development of the common categories such as kingdom, phylum, division, class, order, family, genus, species हम देख चुके हैं। All organism including those in the plant and animal kingdom have species as the lowest category. Okay, question यहाँ से पूछा जा सकता है सर लोवेस्ट कैटेगरी कौन सी है? स्पेसीज हमारी लोवेस्ट कैटेगरी है सर, किसकी सर? क्लासिफिकेशन की। क्लासिफिकेशन की सर स्पेसीज हमारी क्या है? लोवेस्ट कैटेगरी है। यहां से क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है सर, यहां से क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है कि क्लासिफिकेशन की लोवेस्ट कैटेगरी क्या है। बताओ जल्दी से कमेंट करके क्या है। पढ़ रहे हो तुम सब, पढ़ रहे हो, एनसीईआरटी खोल रखी है सभी ने मेरे साथ साथ। यस सर, कौन है सर हमारी स्पेसीज? हमारी लोवेस्ट कैटेगरी है सर किसकी? स्पेसीज हमारी सर लोवेस्ट कैटेगरी है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन की sir. Yes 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 sir. Okay, now the question में you may ask is how to place organism into various categories. The basic requirement क्या है इसकी? देखो, knowledge of the character of individual और the group of the organism. देखो अगर हमें कैरेक्टर पता है, नॉलेज है उसके बारे में, तो हम क्या करेंगे, क्लासिफाई कर सकेंगे sir. This help in identifying similarities and dissimilarities among the individual of the same kind of the organism as well as other kind of the organism. Simple सी बात। स्पेसीज के बारे में क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पर जो तुम्हें याद रखना है काफी अच्छे से, ये क्या होती है हमारी smallest unit of the biological classification होती है। Smallest unit of the smallest unit of the biological classification, ये हमारी यहाँ पर काफी अल्ट्रा इंपॉर्टेंट बात है। अरे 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 ये क्या हुआ यार, ये क्या हुआ, ये क्या हुआ? स्पेसीज हमारी क्या है sir? Smallest unit of the biological classification, ये हमारी है अल्ट्रा इंपॉर्टेंट बात। अगर क्वेश्चन आएगा यहां से तो इसी पॉइंट से आएगा, इसके अलावा और कहीं से भी क्वेश्चन नहीं आएगा सर, इसी पॉइंट से आएगा क्वेश्चन कभी भी आएगा तो। स्पेसीज हमारी क्या है? स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन। इतना फोकस मैं इस पर इसीलिए कर रहा हूं क्योंकि इंपॉर्टेंट है। तुम पीवाईक्यू देखोगे तो यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है सर। अब यहाँ पर देखो क्या रख, किस किस को रखा गया हमने यहाँ पर, किस किस को रखा है यहाँ पर देख लेते हैं जल्दी से। Group of the individual, group of the individual organism with fundamental similarities, जिनमें फंडामेंटल सिमिलरिटीज हो उनको रखा है हमने स्पीसीज में। हम इनको जल्दी जल्दी देख लेते हैं। One should be able to distinguish one species from the other closely related species based on the distinct morphological difference. Yes, अगर मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस है तो हम क्या करेंगे सर, बोल देंगे अलग अलग स्पीसीज हैं। और अगर मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस नहीं है तो क्या बोलेंगे, अगर मॉर्फोलॉजिकल सिमिलरिटीज है तो क्या बोलेंगे, सिमिलर स्पीसीज है, सिंपल सी बात है।
जैसे कि sir let us considered Mangifera indica, Solanum tuberosum और पैंथेरा लियो, ये क्या है सर हमारे तीनों ही सर हमारे इंडिका, मैंजीफेरा, सोलेनम, पैंथेरा, ये क्या है जेनेरा है। फाइल दी सर जेनेरा है ये, ओके, ये जेनेरा सर स्पीसीज के ऊपर आते हैं, ओके ना। यहाँ पर देखो ट्यूबरसम, लियो, इंडिका, ये क्या है हमारी, ये हमारा है स्पीसीज, स्पेसिफिक एपिथेट, ओके ना। अब देखो कि प्लांट क्लीन और फैमिली गेट सिक में सर स्पेसीज है। अब सर जो जेनेरिक एपिथेट है, जीनस है हमारा सर, उसमें क्या आएंगी सर, बहुत सारी स्पीसीज आएंगी, वही बात है। Each genus may have one or more than one specific epithet representing different organism, सही बात है, बट हैविंग मॉर्फोलॉजिकल सिमिलरिटीज, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो मॉर्फोलॉजिकल सिमिलरिटीज भी होनी चाहिए, सिंपल सी बात है। यहाँ पर भी देखते हैं, रुको, जैसे कि स्पीसीज के ऊपर क्या आता है हमारा जीनस आएगा सर, उसके बाद फैमिली आएगा, फिर ऑर्डर आएगा। तो देखो फैमिली में काफी सारे जीनस हैं, ठीक है ना, लेकिन फैमिली के मेंबर के बीच में भी तो सिमिलरिटीज है ना। और सर जीनस में काफी सारे क्या है, जीनस में काफी सारी स्पीसीज हैं, लेकिन उनके बीच में भी क्या है, उनके बीच में भी सिमिलरिटीज हैं सर। ईच जीनस में one or more than one species of representing different organism but having morphological similarities. जैसे कि देखो sir Panthera has another specific epithet called tigris. Solanum के पास देखो यहाँ पर निग्रम भी है और मेलियो निग्ना भी है। Human being belong to the species of the sapien which is grouped in the genus Homo. The scientific name for the human being is Homo sapien, ये सबको पता होगा। जीनस में क्या आएगा सर हमारा genus, genus comprises of a group of related species. जितने भी रिलेटेड स्पीसीज है सर वो किसमें आएंगी हमारे, एक जीनस में आएंगी, जिनमें सर क्या होगा, which has more character in common to comparison to the species of the other genera. Yes, जो जेनेरा है हमारे, ये जेनेरा है तो इसकी स्पीसीज में क्या होगी सर, सिमिलरिटीज होंगी। जो दूसरा जेनेरा है उसकी, उसकी स्पीसीज में, उसकी स्पीसीज, उसकी स्पीसीज में सिमिलरिटी होंगी, लेकिन दो जेनेरा की स्पीसीज के बीच में सिमिलरिटी नहीं होंगी, तभी तो उन्हें अलग-अलग जेनेरा में रखा गया है। ओके ओके ओके, उसके बाद देखो इसको जल्दी जल्दी देख लेते हैं। We can say that genera are aggregate of the closely related species. For example potato and brinjal are two different species, ठीक है, लेकिन ये दोनों सेम जेनस से बिलोंग करती है, सोलेनम से। जैसे यहां पर देखो और हमारा क्या है, लोइन और लेपर्ड, लोइन और लेपर्ड भी हमारे क्या है सर, एक ही जीनस में है, लेकिन इनकी स्पीसीज अलग-अलग हैं। लियो और पेरेडस, इसका मतलब क्या हुआ, लियो और पेरेडस में सिमिलरिटीज हैं, इसलिए इनको किसमें रखा गया, एक जीनस में रखा गया। ओके ना, ओके सर, लियो, पेरेडस और टिग्रिस, इनको एक जीनस में रखा गया सर। इनमें क्या है, कॉमन फीचर है, इसलिए इनको एक जीनस में रखा गया।
अब सिंपल सी बात है, ये जीनस सर हमारा दूसरे जीनस से तो डिफर होगा ही। Family sir next category family है। बहुत सारे जेनेरा मिलकर क्या बनाते हैं, बहुत सारे जेनेरा मिलकर group of related genera. Yes sir, family हमारी क्या होती है, group of related genera sir, ये हमारी फैमिली होती है। With still less number of similarities as compare to the, with still less number of similarities as compare to the genus और the species. Yes sir, जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं क्या हो रहा है, the number of common characteristic goes on decreasing. Okay, जैसे जैसे हम सर स्पीसीज से जीनस, फिर जाएँगे फैमिली, फिर जाएँगे ऑर्डर, फिर जाएँगे कहाँ पर सर डिवीजन, फिर जाएँगे कहाँ पर किंगडम। तो क्या हो रहा है, जैसे जैसे हम नीचे से ऊपर जा रहे हैं number of common characteristic goes on decreasing sir. ये बात तो कॉमन सी है, सबको याद रखनी है। हाँ नाजिया क्वेश्चन भी करवाएँगे, पहले चैप्टर हो जाए, चैप्टर के बाद क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करवाए जाएँगे, don't worry. Okay, complete study है ये, complete study, theory plus question, theory plus question. Hello Setha, okay sir. Next category family has a group of related genera with still less number of the similarities as compare to the genus and the species. सही बात है। Families are, families are characterized on the basis of both vegetative and reproductive feature of the plant species. Family को हम कैसे कैरेक्टराइज करते हैं सर? वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव फीचर के बेस पर sir. Among plant for example three different genera है हमारे, क्या क्या, सोलेनम, पतूनिया, धतूरा, इनको एक फैमिली में रखा गया है, ठीक है ना। उसके बाद सर कौन सी फैमिली है इनकी? पतूनिया, सोलेनम, धतूरा। यस सर, कौन कौन सोलेनम में रखा गया है, किस किस को? सोलेनम, पतूनिया और धतूरा सर, इनको फैमिली सोलेनेसी में रखा गया है, ओके ना। अमंग एनिमल्स एग्जाम्पल पेंथेरा, इसमें लोयन, टाइगर, लेपर्ड आता है सर, इनको किसमें रखा गया है हमारे? फेलिस की, फेलिस कैट के साथ रखा गया है। कौन सी फैमिली? फेलिडी में। लोयन, टाइगर, लेपर्ड को फेलिस के साथ रखा गया है। फैमिली कौन सी है सर हमारी? ये फेलिडी है। Similarly if you observe the feature of a cat and a dog you will find some similarities and some difference as well. They are separated into two different families. Okay, cat और डॉग में सर इतनी सिमिलरिटीज नहीं है कि इनको एक फैमिली में रखा जाए, इनको सर अलग अलग फैमिली में रखा गया है। कौन कौन सी में? यहाँ से भी कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है सर। केट की कौन सी है सर? केट की फैमिली कौन सी है? केट की कौन सी होगी सर? केट की हमारी फेलेडी होगी, कैनिस नहीं होगी सर। कैनेडी किसकी हमारी? कैनेडी हमारी डॉग की है। यहां पर तुम्हें कॉमन सेंस यूज नहीं करना है, ओके, यहां पर तुम्हें कॉमन सेंस नहीं यूज करना है, ठीक है ना। सी से सी नहीं मिलाना है, उल्टा है ये। केट की क्या है? फिलेडी, और डॉग की क्या है सर? कैनेडी। सबको याद रखना है ये। केट की फिलेडी, डॉग की क्या है? डॉग की क्या है सर? कैनेडी। ये यहां पर तुम्हें कंफ्यूज नहीं होना है, याद रखना है सबको।
ऑर्डर पे आते हैं, देखो ऑर्डर पे आते हैं। ऑर्डर पे आने से पहले चलो ऑर्डर देख लें एक बार जल्दी से, ऑर्डर में क्या है हमारा, फटाफट से देखते हैं। अब देखो सर, जिन फैमिलीज में सिमिलरिटीज मिलेगी उनको कहाँ रखा जाएगा, उनको एक ऑर्डर में रखा जाएगा। ऑर्डर एक ब्रॉड टर्म है। अब जिस जैसे हम ऊपर आए हैं, ऑर्डर में और क्या होगा सर, कॉमन कैरेक्टरिस्टिक और कम हो जाएँगे। कॉमन कैरेक्टरिस्टिक और कम होने वाले कहां पर हमारे ऑर्डर में sir. You have seen earlier that categories like species, genus and families are based on the number of similar characteristics generally sir. Order में क्या होगा हमारा, ऑर्डर हमारा हायर टैक्सोनॉमिक कैटेगरी है, identify based on the aggregate of the characteristics. Order being a higher category is the assemblage of the families, बिल्कुल सही बात है। ऑर्डर में क्या आएगी हमारी, बहुत सारी फैमिलीज आएंगी which exhibit a few similar characteristic. Yes, जो फैमिली, जिन फैमिलीज में कुछ सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक होंगे उनको ऑर्डर में रखा जाएगा। लाइक कॉन्वुलेसी, सोलेनेसी, इनको एक ऑर्डर में रखा गया है। पोलीमोनियल्स में based on their formal floral characters. और सर कार्निवोरा में कौन कौन सी फैमिली को रखा गया है, फेलेडी और कैनिडी को कार्निवोरा में रखा गया है। उसके बाद हम आते हैं क्लास पर। क्लास में सर, क्लास में क्या होगा सर, हमारे बहुत सारे ऑर्डर होंगे। Includes related orders, for example sir monkey, gorilla, gibbon को सर एक क्लास में रखा गया है, किसमें, मैमल्स में, ओके ना। और इनका ऑर्डर क्या है, कार्निवोरा है। Tiger, cat, dog, class Mammalia के पास और भी ऑर्डर है, बिल्कुल सिंपल सी बात है। फाइलम में क्या आएंगे हमारे, फाइलम में सर बहुत सारे ऑर्डर आएंगे। Yes, fish, amphibia, reptile, birds along with mammals, ये सब क्या बनाते हैं हमारे, फाइलम है। ओके सर, फाइलम है। पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थीज, एस्केलमिन्थीज, ये भी हमारे फाइलम है। All these based on the common feature like presence of the notochord and dorsal hollow neural system, इनको कहाँ रखा गया है, कोडेटा में। यस, कॉमन कैरेक्टरिस्टिक होने चाहिए तभी रखा जाएगा। अब देखो कोडेटा में काफी सारे एनिमल हैं, बहुत सारे एनिमल है सर कोडेटा में, है ना। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर कॉमन कैरेक्टर कम होंगे और जर्नल ज्यादा होंगे। In case of plant class with a few similar characteristic are assigned to a higher category called division. Yes, plant के केस में सर, प्लांट के केस में फाइलम नहीं होता है, फाइलम की जगह क्या यूज करते हैं, टर्म डिवीजन यूज करते हैं। प्लांट के केस में फाइलम नहीं, फाइलम की जगह यूज करेंगे टर्म डिवीजन। किंगडम सर, ये हमारी क्या हुई, हाईएस्ट कैटेगरी, किंगडम हमारी है हाईएस्ट कैटेगरी। किंगडम के आगे लिख दिया जाए, किंगडम हमारी होती है हाईएस्ट कैटेगरी, हाईएस्ट कैटेगरी हमारी होती है kingdom sir. Okay okay okay, smallest कौन सी थी, स्पेसीज। यहां पर देखो क्या होगा, वेरियस फाइला के ऑर्गेनिज्म को यहां पर रखा जाएगा किंगडम, जैसे कि एनिमेलिया, एनिमेलिया हमारा किंगडम है, प्लांट हमारा किंगडम है, मोनेरा हमारा किंगडम है, प्रोटिस्टा हमारा किंगडम है, फंजाई हमारा किंगडम है, ठीक है।
All animal belonging to various phyla are assigned to the highest category called kingdom Animalia in the classification system of the animal. Kingdom Plantae on the other hand is the distinct and comprises all the plant from various division. Henceforth we all we will refer to these two group as animal and plant kingdom. बिल्कुल सही sir. The taxonomic categories from species to kingdom have been shown in ascending order, starting with species in the figure 1.1. These are broad categories, जिस डायग्राम की बात हो रही है, these are the broad categories sir. However, taxonomic have also developed subcategories. उनको हम पढ़ेंगे नहीं यहाँ पर, सब कैटेगरीज भी होती है काफी सारी हमारी। वॉइस ठीक नहीं आ रही है, ये क्या हुआ यार, वॉइस को ठीक आना चाहिए, वॉइस को ठीक आना चाहिए। नहीं आ रही है क्या? किस किस के पास नहीं आ रही है वॉइस ठीक? किस किस के पास वॉइस ठीक नहीं आ रही है? आ रही है अब? अब आ रही है, नहीं आ रही है? अब बताओ, अब आ रही है या नहीं आ रही है सर? इस पॉइंट पर, इस पॉइंट ऑफ द टाइम पर नहीं आ रही है? आ रही है, जल्दी से बताया जाए, आ रही है या नहीं आ रही है सर? ठीक है, ठीक आ रही है वॉइस, चलो अच्छी बात है। The taxonomic categories from species to kingdom have been shown in the diagram, सही बात है। हायरार्की में देखेंगे सर हम तो यही लिखा गया है यहाँ पर सर, ये वाली लाइन देखो, the number of, the number of common characteristic goes on decreasing, lower the taxa more the characteristic that members within the taxon share. बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर सबसे ज्यादा कॉमन कैरेक्टरिस्टिक होंगे, यहाँ पर सबसे कम कॉमन कैरेक्टरिस्टिक होंगे। जैसे जैसे हम नीचे से ऊपर जाते हैं स्पीसीज टू किंगडम पर सर, तो क्या होते हैं हमारे common characteristic goes on decreasing. यहाँ से भी ये भी हमारा एक पोटेंशियल क्वेश्चन बनाता है NEET एग्जाम के लिए। As we go higher, as we go higher from कहाँ से सर, स्पीसीज टू किंगडम पर sir, the number of common characteristic goes on decreasing. Okay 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 sir, ये हमारा देखो पूरा दे रखा है क्या, organism with their taxonomic categories देख लेते हैं यहाँ पर, कभी कभी पूछ लिया जाता है, याद कर सकते हैं इस टेबल को। उसके पहले देखो एक बात है जो तुम्हारे एनसीईआरटी में नहीं दे रखी है, उसके बारे में जान लेते हैं। मुझे जगह खाली चाहिए होगी थोड़ी सी, कहाँ पर ये रही जगह खाली, देखो यहाँ पर क्या बात नहीं दे रखी है सर एनसीईआरटी में, देखते हैं जल्दी से। सफिक्स सर, सफिक्स अलग अलग टैक्सोन के लिए सफिक्स नहीं बता रखे हैं, तो तुम अपनी एनसीईआरटी में लिख सकते हो इसे। अलग अलग टैक्सोन के लिए सर सफिक्स नहीं बता रखे हैं, तो अपनी एनसीईआरटी में से लिखा जा सकता है सफिक्स को sir. Suffix for taxon sir, क्या क्या है सफिक्स हमारे ये टैक्सोन के लिए, देखते हैं भाई जल्दी से देखते हैं क्या क्या सफिक्स हो सकते हैं। सबसे पहले डिवीजन के लिए क्या यूज करते हैं, डिवीजन के लिए सर, डिवीजन के लिए क्या सफिक्स यूज करते हैं, phyta. Okay sir, sub division के लिए क्या यूज करते हैं, सब डिवीजन के लिए, सब डिवीजन के लिए यूज करते हैं फाइटिना।
ओके सर, उसके बाद, उसके बाद क्या हुआ सर हमारा क्लास के लिए क्या यूज करते हैं? क्लास के लिए, क्लास के लिए हम यूज करते हैं क्या सर? ऑप्सिडा और सर क्या फाइसी। जब तुम प्लांट मॉर्फोलॉजी पढ़ोगे या फिर कभी-कभी ए ई लगा देते हैं, ये सफिक्स यूज करते हैं क्लास के लिए ऑप्सिडा, फाइसी और ए ई। ओके सर, उसके बाद सर ऑर्डर के लिए क्या यूज करते हैं? ऑर्डर के लिए, ऑर्डर के लिए क्या यूज किया जाएगा? ऑर्डर के लिए यूज किया जाता है ales, A L E S suffix. और सर फैमिली के लिए क्या यूज किया जाता है? Solanaceae, Poaceae, Asteraceae, A C E A E. तो ये हमारे सफिक्स हैं अलग अलग टैक्सोन के लिए, एनसीईआरटी में नहीं दे रखा है, लेकिन हमें इनको याद रखना है, याद रखना है सर, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, कभी कभी पूछ लिया जाता है, याद रखना है sir. Okay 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 sir, रख लेंगे याद, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा याद भाई, करो हम सब जल्दी से, हो जाएगा याद तो, अगर हो जाएगा याद तो करो जल्दी से थम्स अप सर। मेनली देखो कम से कम तुम्हें किस किस का अल्ट्रा इंपोर्टेंटली याद होना चाहिए, फैमिली का, ओके, और सर क्लास का, ये तो तुम्हें याद होने ही होने चाहिए फैमिली और क्लास के, तो ये कभी कभी पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, इसलिए सर, इसलिए बोल रहा हूं मैं, सबको याद होने चाहिए सर, फैमिली और क्लास के तो सबको काफी अच्छे से याद होने चाहिए। ओके सर, डिवीजन के लिए फाइटा है, सब डिवीजन के लिए फाइटिना, क्लास के लिए ऑप्सिडा, फाइसी, एई, ऑर्डर के लिए एल्स, और सर हमारा फैमिली के लिए है A C E A E. Okay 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 sir, ये लो भाई कर दिया मैंने जूम, कर दिया है मैंने जूम। STUDY NCERT WITH ME वाला सेशन चल रहा है। अगर तुम चाहते हो कि ये सीरीज तुम्हारी कंटिन्यू रहे, रोज हम एनसीईआरटी के कुछ पेज पढ़ें, कुछ चैप्टर कंप्लीट करें रोज सर, तो क्या करना होगा तुम्हें? सपोर्ट करना होगा, वीडियो को शेयर करना होगा, लाइक करना होगा। यस सर। और भाई कौन है ये डिसलाइक, क्या इसमें बात बुरी लग गई तुम्हें यार? चलो भाई बढ़ते हैं आगे। टैक्सोनॉमिकल एड्स, यहां से एक क्वेश्चन पक्का, टैक्सोनॉमिकल एड से एक क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, एक क्वेश्चन का वेटेज यहां से है, लिख लो मेरे साथ साथ, एक क्वेश्चन का वेटेज यहां से है। ओके सर, टैक्सोनॉमिकल एड से कितना वेटेज है हमारा, एक क्वेश्चन यहां से आता ही आता है। ओके तो देखते हैं, देखो हमने ये बनाए क्यों, देखो ये हेल्प करेंगे हमारी, किसमें हेल्प करेंगे सर? स्टडी करने में, आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करेंगे, क्लासिफिकेशन में हेल्प करेंगे। टैक्सोनॉमिकल एड सर कौन कौन से हमारे हैं, देखते हैं इनके बारे में जल्दी से। Taxonomic studies of various species of the plant, animals and other organism are useful in agriculture.